हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Rekha's Beauty world में। दोस्तों, मैं आप लोगों को इस चैनल पर करवा रही हूँ फुल professional Beautician का कोर्स, जिसमें मैं आपको स्किन, मेकअप एंड हेयर तीनों चीजों की प्रॉपर पूरी नॉलेज दे रही हूँ थ्योरी एंड डेमो के साथ। तो दोस्तों, हमने मेकअप में स्टार्ट किया था मेकअप के स्टेप्स का टॉपिक, जिसमें से हम कुछ स्टेप्स कर चुके हैं। चलिए एक बार मैं आपको बता देती हूँ कि क्या कौन कौन से स्टेप्स हमारे हो चुके हैं। तो सबसे फर्स्ट स्टेप था हमारा फेस क्लीनिंग का प्रोसीजर, जिसमें हमारा था cleaning, toning, moisturising and protection. तो फर्स्ट स्टेप मैं आप लोगों को करा चुकी हूँ, उसका मैं डेमो भी दे चुकी हूँ एंड थ्योरी भी दे चुकी हूँ। उसके बाद हमारा सेकेंड स्टेप था फेस मेकअप। फेस मेकअप को हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया, फेस, आईज एंड लिप्स, जिसमें से हमने सबसे पहले फेस मेकअप को स्टार्ट किया। फेस मेकअप का सबसे फर्स्ट स्टेप होता है हमारा प्राइमर, तो प्राइमर का स्टेप भी हमारा हो चुका है। सेकेंड स्टेप कंसीलर था, कंसीलर भी मैं आप लोगों को करा चुकी हूँ। थर्ड स्टेप था फाउंडेशन, फाउंडेशन की थ्योरी भी दे चुकी हूँ मैं आप लोगों को। एंड फोर्थ स्टेप था हमारा करेक्शन, ये भी हम कर चुके हैं। एंड फिफ्थ स्टेप था हाईलाइटिंग, जो कि मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों को कराया है। हाईलाइटिंग के बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप है फेस पाउडर, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है हमारे पूरे मेकअप का। ठीक है, तो आज के वीडियो में हम करने वाले हैं फेस पाउडर। इन डिटेल में फेस पाउडर के बारे में आपको सब कुछ बताने वाली हूँ, क्या होता है, कितने टाइप्स के होते हैं, कौन से मेकअप में कौन सा फेस पाउडर हमें यूज करना चाहिए, कौन से स्किन टाइप पे कौन सा फेस पाउडर जाएगा। तो वीडियो को एंड तक पूरा दे, जरूर देखिएगा, डिटेल नॉलेज के लिए स्किप मत कीजिएगा बिल्कुल। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इंतजार किस बात का है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास ही बने बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लीजिए, ताकि आपको मेरे आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आपको कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा और आप तक सारे वीडियोस पहुंचते रहेंगे और आप इसी तरीके से पूरा जो कोर्स है वो आप कंप्लीट कर पाएंगे, अपने नोट्स बना पाएंगे। तो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना बहुत जरूरी है। ऑल पे क्लिक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, एंड तक वीडियो पूरा जरूर देखिएगा। अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you so much. चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, फेस पाउडर वाला स्टेप मैं आप लोगों को नोट्स के साथ करवा रही हूँ ताकि आप लोग साथ साथ नोट्स भी बनाते जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हाईलाइटिंग के बाद हमारा फेस पाउडर का स्टेप आता है। अभी तक हमने फेस पर जितना भी मेकअप किया है, कंसीलिंग की हमने, फाउंडेशन अप्लाई किया, हाईलाइटिंग की हमने फेस पर, तो फेस पर जितना भी मेकअप हुआ है वो हमारे सारे क्रीमी प्रोडक्ट थे। ठीक है, अभी हमारे फेस पर क्या है, क्रीमी मेकअप है। उस मेकअप को, पूरे मेकअप को, अभी तक जो भी हमने मेकअप किया है उस पूरे मेकअप को अभी हमें क्या करना है, सेट करना है। सेट करना बहुत जरूरी है। सेट करने के लिए हम यूज करते हैं फेस पाउडर का। अगर आप फेस मेकअप जो है उसको सेट नहीं करेंगे तो आपका मेकअप लॉन्ग लास्टिंग नहीं बनेगा, मेकअप निकलना स्टार्ट हो जाएगा और आपका मेकअप लंबे समय तक नहीं चल पाएगा, क्योंकि आपकी स्किन में से जो ऑयल प्रोड्यूस होता है, ऑयल एंड स्वेट प्रोड्यूस होता है, वो आपके मेकअप को खराब करना स्टार्ट कर देगा और आपका मेकअप बहुत ही जल्दी खराब हो जाएगा, ग्रे हो जाएगा और निकलना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग बनाने के लिए लंबे समय तक मेकअप आपके फेस पर टिका रहे, इसलिए बहुत जरूरी है मेकअप को सेट करना। और मेकअप को सेट करने के लिए हम यूज करते हैं फेस पाउडर का। इसको हम एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं आप लोगों को समझाती हूँ। देखिए, जैसे कि हमने ये मेकअप किया हुआ है, ये मैंने अप्लाई कर दिया, ठीक है। ये हमने स्किन पर हमने कंसीलिंग, फाउंडेशन, हाईलाइटिंग पूरा प्रॉपर मेकअप हमने किया हुआ है। ओके, अभी हम क्या करते हैं, अगर मैंने इसको हाईलाइटिंग के बाद हमारा है face powder का स्टेप। अगर मैंने face powder का स्टेप नहीं किया, इसको ऐसे ही छोड़ दिया और दूसरा नेक्स्ट स्टेप कर दिया, एक तो ब्लशर, जो पाउडर ब्लशर आप यूज करेंगे वो अच्छे से नहीं हो पाएगा, ठीक है। दूसरा अभी जो मैंने बताया कि आपका मेकअप निकलना स्टार्ट हो जाएगा, खराब होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। देखिए अगर हमने इसको सेट नहीं, अभी मैंने इसको सेट नहीं किया है तो क्या होगा, आपका मेकअप निकलना स्टार्ट हो जाएगा। आप फिंगर लगाएंगे, इस तरीके से फिंगर लगाएंगे तो पूरा जो मेकअप है आपके हैंड्स पे आ जाएगा। आप फोन को टच करेंगे, पूरा जो प्रोडक्ट है आपके फोन पर आ जाएगा। आपका मेकअप वाटरप्रूफ भी नहीं बनेगा और वो निकलना स्टार्ट हो जाएगा, लॉन्ग लास्टिंग नहीं बनेगा। तो अभी हमें क्या करना है, ये देखिए किस तरह से ये निकल जाएगा अगर हम इसे सेट नहीं करेंगे तो। इसीलिए बहुत जरूरी है मेकअप को सेट करना। अभी मैं दूसरा इसको सेट करके दिखाती हूँ आपको, तो ये बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। देखिए अभी दोबारा मैंने इसको अप्लाई कर दिया प्रोडक्ट को, और अभी हम क्या करेंगे, इसे पाउडर से सेट, ये पाउडर है, ये banana powder है, मैं इसे इसको सेट कर दूंगी। banana powder से हम इसे सेट कर देते हैं। अभी कई तरह के पाउडर्स होते हैं, आगे मैं आपको सारे पाउडर्स की नॉलेज दूंगी, बताऊंगी सारे पाउडर्स के बारे में, टाइप्स ऑफ पाउडर। तो अभी मैं सिर्फ एग्जाम्पल दे रही हूँ आपको। इसको हमने क्या किया, इस तरह से banana powder के साथ अभी हमने इसको सेट कर दिया। हमने इसे banana powder से सेट कर दिया। अभी देखिए मैं टिश्यू पेपर को टच करूंगी और बहुत अच्छे से मैंने इसको प्रेस किया है, लेकिन हमारा जो फाउंडेशन है वो नहीं निकला है। तो इसीलिए आपको मेकअप को सेट करना बहुत जरूरी होता है। पहले हमने इसको सेट नहीं किया था तो पूरा जो प्रोडक्ट है वो टिश्यू पेपर पर आ गया था। अभी हमने इसे सेट कर दिया पाउडर के थ्रू, तो देखिए मैंने बहुत अच्छे से प्रेस किया और ये नहीं निकला है। सेम इसी तरीके से फेस पर भी होता है। अगर हम पाउडर पाउडर से मेकअप को सेट नहीं करेंगे तो पूरा जो मेकअप होता है हमारा वो निकलना स्टार्ट हो जाता है, लॉन्ग लास्टिंग नहीं बनता, लंबे समय तक नहीं चलता, नहीं टिकता हमारे फेस पर। इसीलिए बहुत जरूरी है face powder का यूज करना, फेस को, फेस मेकअप को सेट करना, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया कि आ, क्यों जरूरी होता है मेकअप को सेट करना। सबसे पहले हम जानते हैं कि what is face powder. Face powder क्या है? face powder भी हमारा एक कॉस्मेटिक प्रोडक्ट है जिसका यूज हम अपनी स्किन में, मेकअप में करते हैं। ये हमारे फेस पे से जो एक्सेस ऑयल होता है उस एक्सेस ऑयल को अब्जॉर्ब करने का काम करता है। ऑयल को अब्जॉर्ब करके हमारे स्किन को एक मैट फिनिश लुक देता है, जिससे हमारी स्किन बहुत ही स्मूथ वेलवेटी नजर आती है और हमारा मेकअप बहुत ही फ्लॉलेस बनता है। तो इस तरीके से हमारे मेकअप को बहुत ही ब्यूटीफुल बनाने में, लॉन्ग लास्टिंग बनाने में जो face powder है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो ये होता है दोस्तों हमारा face powder. तो नेक्स्ट है हमारा what does face powder do. Face powder क्या काम करता है? तो दोस्तों face powder आपके मेकअप को सेट करने में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जो कि आपको मैंने अभी बताया।
उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट है कि हमारा जो फेस पाउडर होता है वो हमारे फाउंडेशन को एक फिनिशिंग लुक देने में आपकी हेल्प करता है। एंड नेक्स्ट है दोस्तों मेकअप को लंबे समय तक टिकने वाला बनाता है। आपका मेकअप लॉन्ग लास्टिंग बनता है। जब आपका मेकअप अच्छे से सेट हो जाता है तो वो निकलता नहीं है, खराब नहीं होता है, जिससे कि आपका मेकअप बहुत ही लंबे टाइम तक चलता है, फेस पर टिका रहता है। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा types of face powder. Face powder कितनी तरह के होते हैं? तो फर्स्ट है हमारा लूज पाउडर, सेकंड है प्रेस पाउडर, थर्ड है हमारा ट्रांसलूसेंट पाउडर, फोर्थ है हमारा hd powder. एचडी की फुल फॉर्म होती है हाई डेफिनेशन। उसके बाद है banana powder एंड सिक्स है हमारा मिनरल पाउडर। मेनली तो जो पाउडर होते हैं, फेस पाउडर होते हैं, वो two types of face powder होते हैं। फर्स्ट होता है लूज पाउडर एंड सेकंड होता है प्रेस्ड पाउडर। जो बाकी के अदर पाउडर्स होते हैं वो या तो हमें लूज पाउडर की फॉर्म में मिलते हैं या फिर हमें प्रेस्ड पाउडर की फॉर्म में मिलते हैं, जिसे हम compect powder भी कहते हैं। प्रेस पाउडर को हम compect powder भी बोलते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये सारे पाउडर या तो लूज फॉर्म में मिलेंगे या फिर प्रेस पाउडर में मिलेंगे, प्रेस पाउडर की फॉर्म में मिलेंगे। डिफरेंस बस इनकी क्वालिटी में होता है, अलग अलग क्वालिटी के पाउडर्स आते हैं तो डिफरेंस सिर्फ इनकी क्वालिटी में होता है। तो इस तरीके से ये हमारे हो गए types of face powder. Okay, तो सबसे पहले हम जानते हैं टाइप वन लूज पाउडर के बारे में। तो दोस्तों लूज पाउडर का मेन काम ये होता है कि ये आपकी स्किन में जो नेचुरल ऑयल बनता है उस नेचुरल ऑयल को ये कंट्रोल करके रखता है। आपकी स्किन पर जो एक्सेस ऑयल है उसको ये अब्जॉर्ब कर लेता है। इसका ये बेनिफिट आपको मिलता है कि आपका मेकअप ऑक्सीडाइज नहीं होता, ऑक्सीडाइज नहीं होता तो आपका मेकअप ग्रे नहीं होता। किस तरह से? इस तरह से कि अगर आपकी स्किन में जो नेचुरल ऑयल बन रहा है ना, वो नेचुरल ऑयल अगर आपके फाउंडेशन के साथ मिक्स हो जाता है तो आपके फाउंडेशन में कुछ इस तरह के इंग्रेडिएंट्स होते हैं कि अगर वो इंग्रेडिएंट्स आपके उस ऑयल के साथ मिक्स हो जाते हैं तो आपका मेकअप जो है ऑक्सीडाइज होना स्टार्ट हो जाता है और इस ऑक्सीडाइजेशन के कारण आपका मेकअप जो है कुछ टाइम के बाद ही ग्रे होना स्टार्ट हो जाता है, काला होना स्टार्ट हो जाता है। तो इस तरह से आपके मेकअप को ग्रे होने से भी बचाता है। तो लूज पाउडर का बहुत ही मेन काम होता है कि ये आपके जो नेचुरल ऑयल का प्रोडक्शन हो रहा है, प्रोड्यूस हो रहा है आपकी स्किन में, उसको ये अच्छे से कंट्रोल करके रखता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, तो आपका मेकअप ग्रे होने से बच जाता है, ठीक है। तो फर्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये लूज पाउडर आपके मेकअप में। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट है हमारा लूज पाउडर। लूज पाउडर आपके मेकअप को अच्छे से सेट करने के साथ साथ आपके मेकअप को ब्राइट करने में भी आपकी हेल्प करता है। नेक्स्ट दोस्तों जो लूज पाउडर होता है वो आपके जो स्किन में पोर्स होते हैं उनको भी रिड्यूस करने में आपकी हेल्प करता है। कुछ लोगों को बहुत ज्यादा लार्ज पोर्स होते हैं जो मेकअप करने के बाद भी विजिबल हो रहे होते हैं, तो ये उन बड़े बड़े पोर्स को, रोम छिद्रों को रिड्यूस करने में भी आपकी हेल्प करता है, जिससे आपका मेकअप फ्लॉलेस लगे। उसके बाद दोस्तों जो लूज पाउडर होते हैं बहुत ही लाइट वेटेड होते हैं, बहुत ज्यादा हैवी नहीं लगता आपको फेस पर, ऐसा नहीं लगता कि आपने बहुत ज्यादा कुछ हैवी हैवी लगाया, बहुत लाइट वेट होते हैं और ऑयली एंड कॉम्बिनेशन स्किन के लिए बेस्ट होते हैं। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो लूज पाउडर आपके लिए बेस्ट है, क्योंकि ये आपके ऑयल को अच्छे से कंट्रोल करके एब्जॉर्ब करने की आ, करने में आपकी हेल्प करता है। तो ऑयली एंड कॉम्बिनेशन स्किन के लिए आप लूज पाउडर ले सकते हैं।
जो लूज पाउडर होते हैं वो छोटे छोटे जार्स में आते हैं में आते हैं और उनकी जो कंसिस्टेंसी है बहुत ही फाइन होती है, बहुत ज्यादा मोटे या फिर दरदरे टाइप में नहीं होते, बहुत ही फाइन सी कंसिस्टेंसी होती है लूज पाउडर्स की। तो ये हमारा लूज पाउडर के बारे में था सब कुछ जो कि मैंने आप लोगों को बताया। I hope कि आपको क्लियर भी हो गया होगा कि लूज पाउडर क्या होते हैं, किस तरह से हम इसे यूज करते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट उसके बाद है हमारा प्रेस्ड पाउडर। से दोस्तों प्रेस पाउडर, प्रेस पाउडर दोस्तों कॉम्पैक्ट फॉर्म में आता है, इसीलिए हम इसे compect powder भी कहते हैं। Compact powder and press powder दोनों सेम है। इसमें सॉफ्ट सा स्पंज भी होता है एप्लीकेशन करने के लिए, तो एप्लीकेशन इजी हो जाती है। और प्रेस पाउडर में आपको काफी सारे शेड्स मिल जाते हैं, तो आप अपने स्किन टोन से मैच करता हुआ शेड परचेज कर सकते हैं। And this give a natural finish. जो प्रेस पाउडर होते हैं बहुत नेचुरल से फिनिश आपको देते हैं। अगर आप बहुत ज्यादा हैवी मेकअप नहीं करना चाहते हैं डेली मेकअप में, आप जो है मॉइस्चराइजर के बाद आप सिर्फ प्रेस पाउडर की भी एप्लीकेशन कर सकते हैं, तो आपको एक नेचुरल सा फिनिश मिल जाता है प्रेस पाउडर के थ्रू। प्रेस पाउडर का यूज भी दोस्तों मेकअप को सेट करने के लिए किया जाता है और ये हमें कुछ कवरेज भी देता है क्योंकि इसमें पिगमेंट होता है और आपकी स्किन को ये मैटिफाई करने में आपकी हेल्प करता है। और जो दोस्तों जो कॉम्पैक्ट प्रेस पाउडर्स होते हैं उनको आप इजीली बैग में कैरी कर सकते हैं क्योंकि कॉम्पैक्ट फॉर्म में होते हैं, स्पंज भी साथ में होता है, तो क्विक टचअप के लिए बेस्ट होता है। आप जी जब जी चाहे क्विक टचअप कर सकते हैं according to loose powder. Loose powder को यूज करना थोड़ा सा मेसी हो जाता है, तो ट्रेवलिंग में आप बाहर जा रहे हैं, ट्रेवलिंग कर रहे हैं, तो आप इन्हें अपने बैग में कैरी कर सकते हैं और फटाफट से एक क्विक टचअप आप इनके थ्रू कर सकते हैं। तो ये था हमारा प्रेस पाउडर। दोस्तों हमारा ट्रांसलूसेंट पाउडर। ट्रांसलूसेंट पाउडर दोस्तों आपको नेम से ही कंफर्म हो गया होगा कि ट्रांसपेरेंट होते हैं, पारदर्शी होते हैं, इनमें किसी तरह का कोई कलर नहीं होता है, कलरलेस पाउडर्स होते हैं ये। और इनका यूज भी हम अपने मेकअप को सेट करने में, अपने मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग बनाने में हम ट्रांसलूसेंट पाउडर्स का भी यूज करते हैं। ट्रांसलूसेंट पाउडर दोस्तों आपको loose powder and press powder दोनों फॉर्म में मिलते हैं। आप चाहे तो लूज पाउडर की फॉर्म में भी ले सकते हैं एंड प्रेस पाउडर की फॉर्म में भी ले सकते हैं, बट इनमें कलर नहीं होगा, कलरलेस पाउडर होंगे, व्हाइट फॉर्म में आपको ये मिलेंगे। इसी तरह से हमने यहाँ लिख दिया ये ट्रांसलूसेंट पाउडर मेकअप के लिए अतिरिक्त रंग नहीं होता, इनमें किसी तरह का कोई टिंट नहीं होता, कलर नहीं होता, इसलिए ये आपको कवरेज भी नहीं देता है क्योंकि इसमें कलर नहीं होता। ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों translucent powder is a type of filter powder. Translucent powder को आप फिल्टर पाउडर भी कह सकते हैं क्योंकि ये आपकी स्किन को एकदम से फिल्टर कर देता है, आपकी स्किन में जो भी कमियां खामियां होती है ये उन सभी को हाइड कर देता है और आपको मेकअप का एक फ्लॉलेस सुंदर सा ब्यूटीफुल सा लुक मिलता है। आपकी स्किन की सारी कमियों को ये हाइड कर देता है, तो इसीलिए आप इसे फिल्टर पाउडर कह सकते हैं। जैसे आप कैमरे में फोटो लेते हैं, वीडियो बनाते हैं, तो उसमें फिल्टर होता है ना कि ये वाला फिल्टर लगाते हैं हम तो हमारी स्किन बहुत ज्यादा ब्यूटीफुल लगने लग जाती है। सेम उसी तरीके से जब हम ट्रांसलूसेंट पाउडर का यूज करते हैं तो ये हमारी स्किन को एकदम से फिल्टर कर देता है, सारी कमियों को छिपा देता है और हमें बहुत ब्यूटीफुल सुंदर सा लुक मिलता है अपने मेकअप का, ठीक है। उसके दोस्तों translucent powder does not give coverage. जो ट्रांसलूसेंट पाउडर्स होते हैं वो आपको कवरेज नहीं देते हैं क्योंकि इनमें किसी तरह का कोई कलर नहीं होता, ट्रांसपेरेंट होते हैं ट्रांसलूसेंट पाउडर। लेकिन जो आपके लूज पाउडर, प्रेस पाउडर्स होते हैं वो आपको कवरेज भी देते हैं क्योंकि उनमें टिंट होता है, कलर होता है, इसलिए। लेकिन ट्रांसपेरेंट जो पाउडर होते हैं उनमें कलर नहीं होता, कलरलेस होते हैं, इसीलिए ये आपको किसी तरह की कवरेज नहीं देते, बट आपको एक बहुत आपके मेकअप को बहुत अच्छे से सेट करते हैं, लॉन्ग लास्टिंग बनाते हैं एंड आपको ब्यूटीफुल सा एक फिल्टर मेकअप का लुक क्रिएट करने में आपकी हेल्प करते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा ट्रांसलूसेंट पाउडर। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा hd powder यानी कि हाई डेफिनेशन पाउडर। इसका दोस्तों जैसा नाम है वैसा ही इसका काम भी है। ये आपके मेकअप को इतना ज्यादा फ्लॉलेस बना देता है जिससे आप जब कैमरे के सामने जाते हैं, कैमरे को फेस करते हैं, तो आपके फेस पर जो भी कमियां खामियां होती हैं वो कोई भी कमी खामी नजर नहीं आती है, क्योंकि ये उन इम्परफेक्शंस को इतने अच्छे से हाइड कर देता है कि कैमरे के सामने हमारा एक ब्यूटीफुल फ्लॉलेस लुक मिलता है हम, हमें, लेकिन कोई भी कमी हमारी नजर नहीं आती है। बहुत ही अच्छे से कमियों को हाइड करने में, इम्परफेक्शंस को हाइड करने में hd पाउडर्स बेस्ट होते हैं। अगर आपको कैमरे को फेस करना है तो वहां पर एचडी मेकअप आपके लिए बेस्ट होता है। केकी ये आपकी स्किन को बिल्कुल भी केकी नहीं बनाता है। अगर आप इसे अच्छे से ब्लेंड करते हैं अदर्स पाउडर्स के मुकाबले ये आपके आपको बहुत अच्छा फ्लॉलेस लुक देता है, बिल्कुल भी आपके मेकअप को केकी नहीं बनाता है। hd पाउडर्स दोस्तों मिनरल बेस्ड पाउडर्स होते हैं और कैमरे को जिन लोगों को फेस करना होता है ज्यादा, उन लोगों के लिए जो hd पाउडर्स होते हैं वो बेस्ट होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों ये आपके स्किन में ग्लो ऐड करता है, इंपरफेक्शंस को ब्लर कर देता है और आपकी जो स्वेट पसीने की वजह से जो स्किन पर शाइन आती है ये उस शाइन को रिड्यूस करके नेचुरल शाइन देने में आपकी हेल्प करता है और आपकी स्किन को बिल्कुल मैट बनाने में, मैट फिनिश लुक देने में आपकी हेल्प करता है हमारा hd powder. तो कैमरे के लिए बेस्ट है हमारा hd powder. नेक्स्ट है दोस्तों हमारा banana powder. banana powder भी एक बहुत ही अच्छा सेटिंग पाउडर है जो आपकी स्किन की खामियों को कम करता है, ऑयल को कम करता है, ऑयल से आने वाली शाइन को कम करता है और आपकी स्किन को एक मैट लुक देने में आपकी हेल्प करता है। जो banana powder होता है, banana powder भी हमारी लूज फैमिली के पाउडर्स जो होते हैं उससे बिलोंग करता है। banana powder आपको लूज फॉर्म में मिलता है। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा it is slightly yellowish colour. जो बनाना पाउडर्स होते हैं वो हल्के येलोइश कलर में आपको मिलते हैं और इसका यूज हम अपने फेस पर, अपने फेस की जो फाइन लाइंस होती हैं उसको कम करने में, मेकअप को सेट करने में, जो एक्सेस ऑयल है उसको ऑब्जॉर्ब करने के लिए, अपने फेस को हाईलाइट करने के लिए, क्योंकि इसमें येलो टिंट होता है तो आपके फेस को ये हाईलाइट भी करता है एंड अपने स्किन को एक इवन टोन देने के लिए हम बनाना पाउडर्स का यूज करते हैं। तो ये हमारा banana powder है।
नेक्स्ट है दोस्तों हमारा मिनरल पाउडर। मिनरल पाउडर आपको लूज और प्रेस दोनों फॉर्म में मिलते हैं और ये सेंसिटिव स्किन के लिए बेस्ट होते हैं, लेकिन इसे आप ऑल टाइप्स ऑफ स्किन पर भी यूज कर सकते हैं। जो मिनरल पाउडर्स में दोस्तों नेचुरल इंग्रेडिएंट्स होते हैं, इसीलिए ये आपकी स्किन को इरिटेट नहीं करते हैं, आपकी स्किन के पोर्स को बंद नहीं करते हैं। इसीलिए ये जो मिनरल पाउडर्स होते हैं वो सेंसिटिव स्किन के लिए बेस्ट होता है, क्योंकि सेंसिटिव स्किन के ऊपर हर एक प्रोडक्ट सूट नहीं करता है। तो मिनरल पाउडर्स भी आपके मेकअप को बहुत अच्छे से सेट करता है और आप इसे सेंसिटिव स्किन पर इजिली यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा powder according to skin type. Skin type के अकॉर्डिंग हमें कौन सा पाउडर चूज करना चाहिए, तो ऑयली स्किन अगर है तो ऑयली स्किन के लिए लूज पाउडर बेस्ट होता है, क्योंकि वो आपके ऑयल को कंट्रोल करने में आपकी हेल्प करता है। ड्राई स्किन है तो ड्राई स्किन के लिए प्रेस पाउडर बेस्ट होता है एंड कॉम्बिनेशन स्किन पर आप प्रेस्ड एंड लूज दोनों पाउडर यूज कर सकते हैं। सेंसिटिव स्किन के लिए हमारे मिनरल पाउडर्स होते हैं एंड नॉर्मल स्किन टाइप है आपका तो आप एनी टाइप ऑफ पाउडर, कोई भी पाउडर आप इजीली यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपनी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग आप मेकअप में पाउडर चूज कर सकते हैं। इस तरह से दोस्तों फेस पाउडर्स भी हमारे मेकअप में एक बहुत ही जरूरी स्टेप है एंड बहुत ही जरूरी मेकअप का प्रोडक्ट है, जो कि आपके मेकअप को ऑयली, ग्रीजी, मेस्ड अप होने से बचाता है। Specially during the summer, summers के टाइम में, गर्मियों के टाइमिंग में तो ये बहुत ज्यादा दिक्कत होती है कि आपका जो मेकअप है वो फेस पर टिकता नहीं है, बहना स्टार्ट हो जाता है क्योंकि स्वेटिंग आनी स्टार्ट हो जाती है, ऑयलिंग आनी स्टार्ट हो जाती है। तो आपके जो फेस पाउडर्स हैं वो आपको हेल्प करते हैं कि आपका जो मेकअप है वो लॉन्ग टाइम तक स्टे करे, इसलिए आप अच्छे से फेस पाउडर्स का यूज कीजिए अपने मेकअप में। इस वाले स्टेप को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, ताकि आपको एक बहुत ही अच्छा फ्लॉलेस मैट फिनिश लुक आपको आपके मेकअप का मिल पाए।
दोस्तों आज के वीडियो में हमने कंप्लीट किया फेस पाउडर के स्टेप को। और फेस पाउडर से पहले वाले जो सारे स्टेप्स हैं उन सभी वीडियोस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी स्टेप बाय स्टेप, तो वो सारे वीडियोस भी आप जरूर देख लीजिएगा मेकअप स्टेप्स को कंप्लीट करने के लिए। तो I hope दोस्तों कि आज का वीडियो आपको नॉलेजेबल लगा हो, वीडियो नॉलेजेबल लगा हो, अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा मुझे कमेंट करके भी जरूर बताएगा कि आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। अगर आपको कोई डाउट है तो वो भी आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर पूछेगा, मैं आपके क्वेश्चंस का आंसर करने की पूरी कोशिश करूंगी। आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी डीएम करके पूछ सकते हैं। तो आशा करती हूँ कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, पास ही बने बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लीजिए, तभी आप लोगों को मेरे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल पाएंगे और आपका कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ख्याल रखिए अपना और अपनों का, यूं ही प्यार बांटते। Take care, thanks for watching, love you all, bye bye.